आज हम degrees of adjectives के बारे में सीखेंगे लेकिन इससे पहले हम ये सीखते हैं कि adjectives क्या है ये हम अपनी पहले भी वीडियो में describe कर चुके हैं लिंक आपको description box में मिल जाएगा adjectives जो भी word यानि word that describes the noun जो भी word जो noun को describe करें यानि noun का बता है कि वो कैसा है वो adjectives कहलाता है जिसे उर्दू में sift कहते हैं जैसे fast, pretty, good, यानि good girl, pretty girl, fast, runner, like this ठीक है इसके बाद आती है types of adjectives ये भी हम पहले ही describe कर चुके हैं अपनी वीडियो में जिसका link आपको description box में मिल जाएगा ठीक है ये हैं हमारी types of adjectives यहाँ पे मैंने सिफ चार लेकी हैं बाकी की चार आपको वीडियो में देखने को मिलेंगी डीटेल में चीक है अब आजाते हैं degrees of adjectives की तरफ adjectives की 3 degrees होती हैं एक positive, एक comparative और एक superlative positive कौन सी होती है यहाँ पे आपको English में नजर आएगा आप English में read भी कर सकते हैं मैं आपको उर्दू में describe करके बता रही हूँ ठीक है positive adjective यानि वो किसी के साथ compare नहीं होता जो already जो adjective है ना वो ही normal वाला जो adjective होता है इससे हम positive adjectives कहते हैं comparative वो होता है जो दो लोगों के बीच में या दो चीजों के बीच में compare करें for example दो लोगों के बीच में comparison देना के दोनों में से कौन fast runner है ठीक है like this मैंने example दी है superlative वो होते हैं जो दो से ज्यादा लोगों को compare करने के लिए काम आते हैं यानि अगर दो से ज्यादा लोगों को compare करना हो तो हम superlative adjectives इस्तमाल करते हैं adjectives with two syllables यह syllables वो होते हैं जो हमने कहा था ना word के हिस्से करना अलफास के हिस्से करना इसकी भी मैंने एक विडियो बनाई है जिसका link आपको description box में easily मिल जाएगा तो इसमें जो two syllable words होते हैं उसकी जो comparative बनती है वो er लगा के बनती है और जो more than two syllable होते हैं कहीं भी use करें उससे पहले the जरूर लगाएं ठीक है यह कुछ comparisons है positive, comparative और superlative के जिसमें देखे one syllable word यानि fast एक ही syllable में हो गया तो इसके हमने er लगाया है fast का हो गया faster और उसका superlative बन जाएगा fastest clean, cleaner, cleanest यह है one syllable ending with e जिसके आगे e आएगा जिसके आखिर में e आएगा और one syllable word होगा जैसे wise तो वो wiser यानि इसके जो comparative में है सिर्फ r add किया जाएगा और superlative में सिर्फ और सिर्फ st use किया जाएगा simple, simpler, simplest two syllable ending with y यानि जितने भी जो syllables होते हैं two syllable words होते हैं adjectives होते हैं उसके आगे हम y हटाकर i, e, r कर देते हैं उसके comparative में और superlative में उसका i, e, s, t हो जाते हैं यानि y हट जाएगा skip हो जाएगा और i, e, r comparative में और superlative में i, e, s, t हो जाएगा जैसे busy, b, z two syllable words है ठीक है busy, busier हो जाएगा, busiest हो जाएगा ठीक है, एक मैंने उपर picture के जरी example दी है short, shorter, shortest ये है three or more syllables ठीक है, three or more than three syllables यानि तीन syllable या तीन syllable से ज्यादा जब words होते हैं adjectives होते हैं तो उसके आगे more लगा दिया जाता है ठीक है, creative का हो जाएगा more creative, most creative beautiful का हो जाएगा most beautiful, ये इसकी superlative होगी और comparative होगी इसकी more beautiful, ठीक है syllables आपको इसके लिए सीखना बहुत ज़रूरी है जिसका link आपको description box में मिलेगा, ये video आप ज़रूर देखें तो आपको और अच्छे तरीके से clear हो जाएगा कि syllables क्या होते हैं और इनके usage क्या होते हैं, इनका सबसे ज़ादा और superlative बिल्कुल different हो जाते हैं ये आपको YouTube पे या आपको Google में बहुत easily search करेंगे तो आपको easily मिल जाएंगे, ठीक है irregular adjectives, अब कुछ इनकी examples के जरीए सीख लेते हैं positive में हमारे पास हमने लिये हैं fast, expensive, dirty, cheap अब आप इसको syllable wise भी कर सकते हैं syllable wise आपको, आप इसको break up करके भी सीख सकते हैं कि आप इसमें comparative क्या लगाएंगे और superlative क्या लगाएंगे मैंने आपकी easiness के लिए मैंने आपके लिए यहाँ पे लिया है, जैसे fast का हो गया faster, क्योंकि fast जो है वो one syllable word है, expensive, more expensive dirty का हो गया, dirtier और cheap का हो गया, cheaper superlative में fastest, most expensive dirtiest and cheapest यानि यह हमारी degrees of adjectives की वीडियो थी, जिसमें हमने आपको syllable wise बताया कि इसमें किस तरीके से ER लगता है, या IEST लगता है, या EST लगता है तो वो किस base पे लगता है, वो आज हमने सीखा